नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। This is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD। दोस्तों आज की है वीडियो सीटेट को क्रैक करने के लिए कुछ चंद मिनटों में कुछ पॉइंट हम जानेंगे। और यह वीडियो अगर आपने सीटेट एग्जाम्स के पहले क्लिक किया है तो हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी के अध्यापक या अध्यापिका बनने के सफर को आसान करेगा। तो उम्मीद करते हैं आप सभी परिवार, हमारे जितने भी नए बच्चे, पुराने बच्चे हैं, वो सभी अच्छे होंगे, आपके माता-पिता भी बेहतरीन होंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और जान लेते हैं कि भैया एग्जाम में किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। हम पहले जानते हैं कि क्या-क्या हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो समझिएगा, यहाँ पर हम सात पॉइंट सात से छह से सात पॉइंट डिस्कस करेंगे। एग्जाम को क्लियर करने का रामबाण तरीका, कहाँ से सबसे ज्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं। नंबर दो, कम समय में क्या पढ़ा जाए जिससे एग्जाम क्रैक हो जाए। प्रीवियस ईयर पेपर कितना महत्व देते हैं, निगेटिव मार्किंग का क्या महत्व रहेगा इस एग्जाम में जो होने वाला है, कमजोर विषय पर पकड़, इस पर चर्चा होगी। और लास्ट पॉइंट है सातवां, पास होने के लिए कितने नंबर हमें चाहिए। तो सभी बच्चे अगर सीटेट को एग्जाम्स को क्रैक करना चाहते हैं, इवन अगर हम बात करें किसी भी राज्य से अगर आप हैं तो नीचे कमेंट करें कि हमारा राज्य ये है, सुंदर सा राज्य। और हर बहन हर भाई को मैं बता देना चाहता हूं, पूरे भारत का एकमात्र channel GURUJI WORLD EXAM STUDY, जिसमें हम बात करते हैं मात्र आपको अध्यापक बनाते हैं। अध्यापक बनने के लिए आपको नीचे telegram group की लिंक है, टेलीग्राम से हजारों बहनें जुड़ी हुई हैं, वो ज्वाइन कर लेना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, जिससे आगामी कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो, क्योंकि बात ही केवल होती है अध्यापक बनाने की। बहुत सालों का एक्सपीरियंस है। क्वेश्चन आपका ये बनता होगा कि हम एग्जाम को क्रैक कैसे करें, तो हम पहले दो सेकंड एक बार हम नज़र डालते हैं, जिसको समझने के लिए आपको आसान रहेगा। पेपर पहला और पेपर दूसरा दोनों की तैयारी में मदद करेगी ये वीडियो। ये कुछ टिप्स हैं जो आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। सबसे पहले सिलेबस एंड पैटर्न को हमें अच्छे से जानना चाहिए, लेकिन हम इस वीडियो में सिलेबस और पैटर्न को नहीं बताएंगे, लेकिन हम केवल आपको ये बताएंगे कि एग्जाम में आता क्या है। सीटेट एग्जाम में डेढ़ सौ मिनट का एग्जाम होता है, आपके एक ही जगह पर बैठकर। जैसे ही आप एग्जाम हॉल में एंटर करते हो आपको ओएमआर मिल जाती है और एक ऑफलाइन पेपर मिल जाता है। डेढ़ सौ नंबर का मतलब डेढ़ सौ मिनट का होता है और डेढ़ सौ सवाल होते हैं। हर क्वेश्चन के लिए आपको एक मिनट मिलता है, ठीक है ना। इसका आयोजन ऑफलाइन मोड में किया जाता है। ऑब्जेक्टिव टाइप के सवाल पूछे जाते हैं। पेपर में कुल पांच सेक्शन होते हैं और हर सेक्शन में तीस तीस सवाल होते हैं। तो मैं कह सकता हूं कि अगर पांच सेक्शन होते हैं तो हर सेक्शन में अगर तीस तीस हुए तो डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ आपके मार्क के साथ साथ डेढ़ सौ मिनट हो जाएंगे। सिंपल सी बात समझ रहे हैं ना। अब हम बात करते हैं एक पहला ट्रिक जो सबसे बढ़िया आता है कि एग्जाम को क्रैक करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए। एग्जाम को क्रैक करने के लिए सीटेट के लिए ये इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो सीटेट एक अलग मैटर है, एमपी टेट एक अलग मैटर है और यूपी टेट और रीट वाले एक अलग मैटर है। थोड़ा सा चेंज होता है, ठीक है ना। चेंज कहां पर होता है, पैटर्न नहीं चेंज होता है, क्वेश्चन जो आते हैं थोड़े से चेंज हो जाते हैं, ठीक है ना। और दोस्तों अगर बात करें पैडागोजी, सबसे रोल अहम पैडागोजी दिलाती है।
हर क्वेश्चन हमने आपसे कहा कितने सेक्शन होते हैं, पांच सेक्शन होते हैं। हर सेक्शन में तीस तीस नंबर आपके होते हैं, तीस तीस क्वेश्चन। अगर एक सेक्शन में आपके तीस क्वेश्चन है तो उसमें आधा सेक्शन यानी पंद्रह क्वेश्चन होगा पैडागोजी। तो कुल मिलाकर अगर हम देखें कि पैडागोजी के क्वेश्चन कितने हुए, पचहत्तर क्वेश्चन आपके पैडागोजी के ही हो गए। मतलब डेढ़ सौ क्वेश्चन में आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन में पूरे सेक्शन में पचहत्तर क्वेश्चन आपके पैडागोजी हो गए, जिसमें सिक्सटी एट से लेकर सत्तर से लेकर आपके साठ से लेकर सत्तर क्वेश्चन या अड़सठ से लेकर बहत्तर क्वेश्चन आराम से बन जाएंगे। बहुत मिनिमम अगर बनेंगे तो वो साठ से लेकर सत्तर के बीच में आपके बनेंगे, ये वादा है। और पैडागोजी कराने का तरीका हमारा अलग है, जो हम कराते हैं वो कभी भी एग्जाम में एक पैडागोजी गलत नहीं होता है, ये आपको खुद ही पता होगा। हर साल हम जैसे जैसे दो एग्जाम होते हैं उनका रिजल्ट भी टेलीग्राम पर दिखाते हैं आप सभी को। दूसरा पॉइंट आपका ये बनता है कि ये बताओ प्रीवियस ईयर पेपर द्वारा महत्वपूर्ण टॉपिक्स के बारे में जाने। मतलब क्या है, अगर आपको सुनिएगा कहीं भी कोई भी आपको कहीं भी कोई भी, पहली बात तो ये याद रखना कि अगर आपको लगता है कि कोई गृहिणी देख रही है वीडियो, कोई बहन देख रही है, कोई भाई देख रहा है, उसको ये लगता है कि हम को किसी का पेड कोर्स खरीद लेते हैं तो आप गर्त में चले जाओगे। पहली बात तो समझ लो मेरी बात कि अगर आप किसी का प्रीवियस ईयर पेपर मतलब अगर छोड़ के आप कहीं पेड कोर्स खरीदते हो कि तीन हज़ार चार हज़ार में इस कोचिंग का पेड कोर्स खरीद लेते हैं, तो मैं गारंटी नहीं लेता। बल्कि मैं गारंटी कब लेता हूं कि अगर आप मार्केट में जाते हो और पचास रुपए या साठ रुपए खर्च करके मात्र क्या ले आते हो, एक ऐसा किताब ले आते हो जिसमें अभी तक जितने भी दो हज़ार ग्यारह एग्जाम कब से स्टार्ट हुआ सीटेट का, दो हज़ार ग्यारह से स्टार्ट हुआ है। दो हज़ार ग्यारह से आपको क्या करना है, सारे आपको पेपर लगा देने हैं। मतलब क्या है कि पांच से दस वर्ष के पेपर का एनालिसिस कर लेना है और मैं वादे के साथ कहता हूं कि साठ परसेंट पेपर आपके उन्हीं क्वेश्चन में आएंगे, ये वादा है। और इन प्रीवियस ईयर पेपर को खत्म करने के लिए आपको एक से दो दिन लगेंगे। क्लियर हुआ? तो आपको पहले जाना है केवल previous year paper, mock test नहीं खरीदना है। प्रीवियस ईयर पेपर पहले लगाओ और फिर मॉक टेस्ट आप लगाओ, ठीक है ना। फिर पहले बात कर लेते हैं कि एनालिसिस करें। उम्मीदवार ये आसानी से समझ जाएंगे कि पूरे सिलेबस में CTET 2020 हो, इक्कीस हो, बाईस हो, तेईस हो, परीक्षा के लिए कौन से टॉपिक सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। हम टॉपिक की भी बात करेंगे। टॉपिक की बात कर लेते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक हमारे सिलेबस में कहां कहां से क्वेश्चन आते हैं। सुनिए, अगर आपके समय आपको ये वीडियो तब मिल रहा है जब आपके एग्जाम के एक महीना है या पंद्रह दिन है या दस दिन है, अगर आप चाहोगे ना तो अपने नोट्स बना सकते हो। किसी के नोट्स कभी खरीदना नहीं है, हम सफलता की गारंटी नहीं लेते। किताब में क्या होता है, किताबी भाषा लिखी होती है। हमेशा आप अपने हाथ से नोट्स बनाएंगे, आपकी राइटिंग कितनी भी खराब हो लेकिन आप अपने में ब्रिलियंट हैं। हम आपको ब्रिलियंट मानते हैं क्योंकि जब आप अपने नोट्स बनाते हो तो आपको अपने अक्षर को पता होता है कि हमने कौन सा पेज पर कौन सा अक्षर लिखा है। ये बात आप अच्छी तरीके से जानते हो। पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की, ये आपको लिख लेना है। एनसीएफ 2005 को यहां से टॉपिक बनेंगे, यहां से पांच से सात क्वेश्चन बन जाते हैं। पांच से सात क्वेश्चन केवल एक टॉपिक में, जनरल तीन नंबर ती, तीस क्वेश्चन में। तो आप समझ रहे हो ना, एनसीएफ 2005 से पूरे डेढ़ सौ क्वेश्चन में लगभग पंद्रह क्वेश्चन बनते हैं, वो भी पैडागोजी और अलग अलग सेक्शन में।
आप कहोगे एनसीएफ 2005 से 15 क्वेश्चन कैसे सर बन जाएंगे? तो देखो बाल केंद्रित शिक्षा उसी में आ जाती है, उसी में रटंत प्रणाली आ जाती है, उसी में शिक्षक और छात्र के बीच में संबंध आ जाता है, नेशनल करिकुलम के बीच में जो भी आपके बाहर वातावरण को जोड़ता है विद्यालय के वातावरण से वो आ जाता है। तो एनसीएफ 2005 की अगर हम बात करें तो बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे। मूल्यांकन एक आपका होता है, यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं, चार क्वेश्चन लगभग बुद्धि से बनते हैं, इंटेलिजेंस से। ये चैप्टर है आपके एग्जाम में, ये जो मैं बता रहा हूँ चार से पांच चैप्टर, बड़ा ध्यान से देखना। अनुवांशिकता वातावरण से आपके चार से पांच क्वेश्चन बनेंगे और अधिगम से एक क्वेश्चन बनता है, एक से दो क्वेश्चन, और पुस्तक से एक क्वेश्चन बनता है कि ये पुस्तक किसने लिखी, सृजनात्मकता से आपका क्रिएटिविटी होता है, दो क्वेश्चन बनता है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो इसका, ठीक है ना। और टॉपिक की बात करेंगे, हिंदी पैडागोजी की बात करें तो हिंदी हिंदी पैडागोजी को टॉपिक वाइज कंप्लीट हम नोट्स यहाँ पर आपको देंगे, प्रोवाइड कराएंगे। पियाजेट की बात करें, नोट्स की बात करें तो यहाँ पर कुछ नोट्स मिलेंगे, कुछ वीडियोस मिलेंगी। पियाजे की बात करें, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत इंपॉर्टेंट है और नीचे टेलीग्राम लिंक है, उस टेलीग्राम को लिंक को जरूर जोड़ना इंपॉर्टेंट है। क्लियर। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर पियाजे थ्योरी को बहुत अच्छी तरीके से जो ऊपर बताया है, प्रोफेसर यशपाल यशपाल कमेटी की बात करें एनसीएफ में आ जाएगा। मनोविज्ञान की प्रमुख शाखाएं व संप्रदाय की, भैया ये संप्रदाय किसने दिया है, ये कौन सा नियम किसने दिया है। चाइल्ड डेवलपमेंट इंपॉर्टेंट जो डिफिनीशंस है कि भाई उनके कथन क्या है कि भाई अधिगम शिक्षा मतलब अधिगम जो है सीखना एक उत्तरोत्तर प्रक्रिया है, ये स्किनर ने कहा है। यानी सिंपल सी बात समझ लेना कि आप मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे जो चाहूं वो बना दूंगा, वॉटसन ने कहा था। ये कथन होते हैं आपके, है ना। समावेशी शिक्षा की बात करें तो यहां से आपके दो क्वेश्चन आएंगे। क्लियर हुआ। लास्ट के पॉइंट की बात करें दोस्तों तो याद रखना है राष्ट्रीय पाठ्य चर्चा जो मैंने अभी ऊपर बात करी है, ईवीएस इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें दोस्तों, चाहे 2019 हो चाहे 2020 हो, ये आपके आपके ऑल ईयर पेपर को यहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर को सॉल्व करना है, ठीक है ना। बात बाकी पूरे दिन मॉक टेस्ट सुबह ग्यारह से लेकर रात के ग्यारह बजे तक चलेगा। सोशल साइंस पेडागोजी की बात करें जो सेकंड पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है अलग तरीके से, है ना। और मैथ पेडागोजी के लिए अगर बात करें तो मैंने पूरी मैथ कराई है और कल से हम जीरो से लेकर शिखर तक मैथ भी कराएंगे, वो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा अगर हम बात करें इंडिविजुअल डिफरेंसेस जो इंपॉर्टेंट होता है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस का मतलब होता है कि व्यक्तिगत विभिन्नता आप बात करते हो ना मनोविज्ञान में, यहां से आपके दो क्वेश्चन बनेंगे। शिक्षण विधियां, शिक्षण विधियां का मतलब होता है ना, आप सभी जानते हो कि जितनी भी शिक्षण विधियां हैं मनोविज्ञान में, वहां से आपके दो दो क्वेश्चन बनेंगे। क्लियर। बाल विकास एवं शिक्षा मनोविज्ञान के महत्वपूर्ण सिद्धांत, पियाजे हुआ, कोहलबर्ग हुआ, ठीक है ना, थॉर्नडाइक हुआ, वाइगोत्स्की हुआ, ये सारे सिद्धांत आपको आने चाहिए क्योंकि यहां से कम से कम आपके बनेंगे तीस क्वेश्चन मनोविज्ञान के आते हैं और तीस क्वेश्चन में कम से कम पंद्रह क्वेश्चन आपके इन सिद्धांतों से होते हैं। ईवीएस पेडागोजी नोट्स क्या है, ईवीएस पेडागोजी के लिए हम अलग से आपको यहाँ पर पूरी तरीके से जीरो से शिखर क्लासेस दे रहे हैं और मॉक टेस्ट अलग से है और पूरी तरीके से टेलीग्राम पर आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराएंगे चीजों को। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे आपकी जो यहाँ पर दिमाग में आता होगा।
हाँ, पॉइंट नंबर नेक्स्ट ही आता है कि मॉक टेस्ट। पहली बात तो मैंने कहा कि प्रीवियस ईयर पहले तरीके से आपको कर लेना है। प्रीवियस ईयर के लिए आपको क्या करना है, मॉक टेस्ट या सी टेट के पुराने पेपर अवश्य हल करना है। सी टेट परीक्षा में पेपर वन और पेपर दो को हल करने के लिए आपको ढाई घंटे का समय दिया जाता है, परंतु यदि आप परीक्षा में टाइम मैनेजमेंट सही से नहीं कर पा रहे तो आप परीक्षा में सफल नहीं हो पाएंगे। इसलिए रोजाना दो या तीन मॉक टेस्ट पेपर सी टेट के पुराने पेपर हल कर सकते हो। एक बार सी टेट के पुराने पेपर हल कर चुके हो, उनको बार बार रिपीट करें, दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार यहाँ तक अभी तक के, फिर अगर हो गया है पूरा फिर उनको करो, फिर उनको करो, फिर देखो टाइम मैनेजमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है ना, याद रखें। अब बात करते हैं, आपको ट्रिक पॉइंट हम देते हैं कि एग्जाम को, सीटेट के एग्जाम्स को कैसे क्लिक यहाँ पर क्रैक किया जाए। कुछ निगेटिव वर्ड होते हैं जो मैंने पहले वीडियो में बताया था। जैसे अगर क्वेश्चन में कोई भी निगेटिव वर्ड आ जाता है तो उनको नहीं लेना है। जैसे कठोर नियम, बच्चे को कठोर नियम देना चाहिए, बच्चे को पीटना चाहिए, व्याकरण रटाना चाहिए, प्रधानाचार्य से डांटना चाहिए, तो ऐसे निगेटिव वर्ड होते हैं। किसी बच्चे को क्या कंठस्थ कराना चाहिए, परामर्श, त्रुटियां, बल देना, है ना, बल देना, कम नंबर देना, कोई अध्यापक अपने बच्चे को कम नंबर देगा, केवल एकमात्र अगर ये ऑप्शन में आपको दिख जाते हैं, व्याख्या करना, वर्णन करना, दंड देना, अगर ये ऑप्शन में दिख जाते हैं निगेटिव वर्ड, उन क्वेश्चन को बिल्कुल आपको लेना नहीं है। तीन आपको चार चार ऑप्शन में एक ऑप्शन को क्लिक करना होता है। तो सी टेट एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए आपका ये रामबाण तरीका है। निगेटिव, अभी मैं पॉजिटिव वर्ड भी बताऊंगा। अगर आपको निगेटिव वर्ड दिख जाए तो उनको क्वेश्चन को पहले से ही ऑप्शन को काट दो। अब देखो कि ये नहीं हो सकता, इसमें ये निगेटिव दिया है, इसमें ये निगेटिव दिया है, ये दिया है, तो चलो चौथा तो पढ़ना ही नहीं है, चौथा तो ऑप्शन हो ही जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपके निगेटिव वर्ड है, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, ठीक है ना। अब मैं बात करता हूँ, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर पॉजिटिव वर्ड कौन कौन से हमें आंसर लगा देने हैं आंख बंद करके। आंख बंद करके मतलब क्या है, मतलब उनको पढ़ना ही नहीं है और लगा देना है। जैसे अगर क्वेश्चन में पूछा जाए कि शिक्षक और विद्यार्थी के बीच में कैसे जो है क्या करना चाहिए, किस तरीके से पढ़ाना चाहिए, बच्चे को क्या देना चाहिए, तो बच्चे को अवसर देना चाहिए, प्रोत्साहन देना चाहिए, चर्चा में शामिल करना चाहिए, करना मतलब जो है करके सीखना की बात करें, सीखने को देना चाहिए, सृजनात्मकता बात करें, अर्थपूर्ण संबंध हो, भावपूर्ण चित्र, भ्रमण करना, कारण का पता लगाना। अगर कोई बच्चा पढ़ने में मन नहीं लग रहा है तो उसका कारण का पता लगाएं कि भाई प्रॉब्लम क्या है, विभिन्न गतिविधियों में उसे शामिल करना। तो मैं कह सकता हूं कि अगर आपको पॉजिटिव वर्ड मिल रहे हैं, देखो दंड देना क्या होता है, निगेटिव होता है, है ना। और अगर मैं कह दूं कि भैया अवसर देना, प्रोत्साहन देना, ये पॉजिटिव होता है, तो यार देखो दंड देना निगेटिव है तो निगेटिव को तो हमें काट देना है, लेकिन जैसे ही अगर हम बात करें पॉजिटिव आंसर तो पॉजिटिव आंसर हमें लगा देना है। सिंपल सी बात, मेरी बात समझ गए होंगे। लास्ट पॉइंट की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर परीक्षा की तारीख नजदीक आते ही हमारे ऊपर दबाव बढ़ने लगता है। प्रेशर ना ले, प्रेशर के चक्कर में आप परीक्षा में गलती का शिकार हो सकते हैं। और शांत मन से और दिमाग से अच्छे एग्जाम की तरीके से, अच्छे बच्चे के तरीके से एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए एग्जाम हॉल में जाएंगे, एग्जाम देने जाएंगे, तो सफलता का फासला थोड़ा और कम हो जाएगा। याद रखें दोस्तों, अपना स्वास्थ्य बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं क्वालिफाइंग मार्क की। देखिए दोस्तों, अगर बात करें आप सभी को समय बहुत है, इसलिए जो नए बच्चे हैं सबसे पहला पॉइंट आपका पास करने का तरीका ये होना चाहिए कि आपको हर सब्जेक्ट के विषय के नोट्स बना लेने हैं, जिनकी प्लेलिस्ट की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी।
एक एक नोट्स अपना हाथ से बनाना है और आपको 10-10 मिनट से ज़्यादा मैंने वीडियो नहीं दिया है। हर वीडियो ट्रिकी वीडियो है जो पूरी तरीके से एकदम से क्वालिफाइंग करने के लिए, एग्जाम्स को क्रैक करने के लिए आसान रहेगी, ठीक है ना। अब बात करते हैं एग्जाम में क्वालिफाइंग के लिए अगर होने वाली की बात करें तो कितने नंबर लाने होंगे। नेशनल काउंसलिंग फॉर टीचर्स बोले तो सी टेट एजुकेशन की बात करें तो 11 फरवरी 2020 को जारी नोटिफिकेशन हुआ था। ये 2020 छोड़ो आप, ये तो मैंने यहाँ पर पुरानी चीज़ डाल दी है। मैंने क्या बोला है, अगर आप 2020 या 21, 22, 23 में यहाँ पर एग्जाम देने जा रहे हो, ठीक है ना, तो आपको यहाँ पर कितने नंबर चाहिए, क्या निगेटिव मार्किंग है उसमें। तो अगर बात करें यहाँ पर साठ फीसदी अंक लाना होता है, समझ रहे ना। सौ अगर नंबर का है तो उसमें साठ नंबर लाने हैं, यहाँ तो डेढ़ सौ नंबर है, तो मतलब क्या है कि अगर डेढ़ सौ में कम से कम नब्बे अंक लाना जरूरी है। और भैया देखो, हमारे एग्जाम, हमारे स्टूडेंट जो हैं उनके अगर सौ से कम आते हैं तो फिर भैया बिल्कुल बहुत खतरनाक होने वाला है। और इस बार चैलेंज सभी को करना है कि सभी बच्चे सौ के ऊपर रहेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे जो रहते हैं वो लगभग एक सौ सत्ताईस से ऊपर ही बच्चे रहते हैं, आपको पता होगा, ठीक है ना। लेकिन कोई भी बच्चा जितना भी आपका कमजोर होगा वो सौ से नीचे नहीं आएगा, ये बात क्लियर है। कितना भी कमजोर होगा, हमने एक ही बात आप हमेशा की तरह कहा है कि GURUJI WORLD EXAM STUDY आपको शिक्षक या शिक्षिका बनाता है, ना ही आपको ये कहता है कि आप टॉप कर जाओ। हमें ना तो टॉप करना है ना ही फेल होना है। हमें क्या है, एक सरकारी सीट लेनी है, वो तांडव करके लेनी है या फिर कैसे भी करनी है, लड़के लेनी है, झगड़ के लेनी है, मुझे लेनी है तो लेनी है, सिंपल सी बात करना है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें दोस्तों, अगर निगेटिव मार्किंग की बात करें तो निगेटिव मार्किंग अभी तक नहीं है। आगे देखते हैं एग्जाम में क्या है। फिलहाल आपको जो नहीं आ रहा है वो निगेटिव मार्किंग में नहीं जाएगा, मतलब आप लगा सकते हो, तुक्का भी लगा सकते हो, लेकिन सारा सिलेबस आपका कंप्लीट होना चाहिए। इसलिए सभी बच्चे ध्यान दें कि चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ अगर आपको लगता है कि आप सरकारी अध्यापक बनना चाहते हैं तो केवल हम अध्यापक की बात करते हैं, हर प्रश्न नजर में रहता है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें GURUJI WORLD EXAM STUDY को। और अभी जाएंगे तुरंत नीचे telegram group की लिंक है, ज्वाइन कर लेंगे। अगर नहीं हो रहा है ज्वाइन तो आपको ज्वाइन करने के लिए करना क्या पड़ेगा, telegram group को ज्वाइन करने के लिए जी you are you J I एक space W O R L D, W O R L D है ना कि डब्ल्यू ओ आर डी है, आपको ग्रीन लोगो मिल जाएगा। G U are you J I एक स्पेस देना है, स्पेलिंग बहुत सही से डालना है क्योंकि एक भी वर्ड मिस हुआ, एक स्पेस मिस हुआ तो GURUJI WORLD का टेलीग्राम सर्च ऑप्शन में नहीं आएगा। आपको सर्च करने की जरूरत नहीं है, नीचे जाके टेलीग्राम में लिखा होगा फ्री पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए GURUJI WORLD टेलीग्राम ज्वाइन करें। सभी बच्चे सबसे पहला काम करेंगे, सब्सक्राइब करने के बाद नोट्स बनाएंगे, और नोट्स चाहे रफ में बना सकते हो चाहे कोई भी बना सकते हो, बनाने चाहिए। सारे सिद्धांत पहले लिखने मनोविज्ञान के, गणित का सारा वीडियो देख लेना है, एनवायरनमेंट का देख लेना है, सब कुछ करना है, एग्जाम को आसानी से क्रैक हो जाएगा। वंदे मातरम, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी के लिए जय महाकाल और इंकलाब जिंदाबाद, आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल। आप सभी बहुत सारे ब्रिलियंट बच्चे हैं यहाँ पर, अपने आप को कमतर मत समझना। You are unique, you are great. Vande Mataram.